हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका Infobear चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों। दोस्तों आज मैंने इससे पहले भी एक फार्मा स्टॉक के बारे में बात किया था और आज भी एक फार्मा से रिलेटेड ही स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूं। इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं और रिजल्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो मैंने कहा क्यों नहीं आपके लिए एक वीडियो बना दूं। हम लोग रिजल्ट के बारे में भी बात करेंगे और साथ में किस तरह का मार्केट रहा फ्राइडे को वो भी जानने वाले हैं, और इस रिजल्ट के बाद मंडे को क्या हो सकता है डेफिनेटली उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, तो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा और टेलीग्राम के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है। अब दोस्तों अगर बात करते हैं Divis Lab के बारे में तो देखिएगा बहुत बढ़िया रिटर्न ये स्टॉक ऑलरेडी दे चुका है और अभी कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर रेंज पे आकर के ये स्टॉक रुक गया है। अगर आप देखोगे तो तीन हजार सौ रुपये से लेकर के तीन हजार चार सौ के आसपास ये स्टॉक रुक चुका है। उसी एक पर्टिकुलर रेंज में जो है वो ट्रेड हो रहा है और यहाँ से अभी स्टॉक पॉसिबिलिटी है कि करेक्ट हो जाए, क्योंकि मोस्टली स्टॉक इसके बाद करेक्ट होना ही हो, मोस्टली करेक्ट ही होता है। तो पहले रिजल्ट देख लेते हैं, फिर देखेंगे मार्केट का हाल और फिर आगे एक एक करके बात को आगे बढ़ाते हैं। पहले तो रिजल्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए Divis Lab का क्वार्टर फोर का रिजल्ट है, 29% तक का प्रॉफिट में जंप दिखाई दिया है, जो काफी बढ़िया है, 502 करोड़ का। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि ये ऑपरेटिंग इनकम है, साथ में मार्जिन भी काफी बढ़ा है। दोनों चीजों का डिफरेंस पहले समझा दूं आपको। ऑपरेटिंग इनकम का मतलब होता है जो आपने इनकम आया आपके बिजनेस से, ऑपरेशंस खास करके, यानी प्रोडक्ट अगर बनाते हो तो प्रोडक्ट बेच करके जो पैसा आपने कमाया उसका मतलब होता है ऑपरेटिंग इनकम। टोटल इनकम में आपका ऑपरेटिंग इनकम आता है प्लस अदर इनकम आता है, जिसमें अगर आपके कोई कंपनी के स्टॉक लेकर के रखे हुए हैं तो उसका डिविडेंड या फिर उससे आने वाला गेन वो भी इनकम में ही काउंट होता है, बट वो ऑपरेटिंग इनकम में काउंट नहीं होता है। तो ऑपरेटिंग इनकम का मतलब है जो चीज बनाई, जो बेची और उससे जो पैसे मिले वो ऑपरेटिंग इनकम है। अब मार्जिन के बारे में जानते हैं। मार्जिन वो चीज होती है दोस्तों जब आप एक प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करते हो और उसका एक्चुअल कॉस्ट क्या होता है। यानी अगर मेरा बनाने वाला कॉस्ट दो रुपया है और बेचने वाला पांच रुपया है तो तीन रुपए मेरा मार्जिन हुआ, ठीक है। तो वो एक चीज समझने वाली बात है। अब कंसोलिडेटेड प्रॉफिट जो है वो 44.2% बढ़कर के 1984.29 करोड़ हुआ, जो कि जैसे रेवेन्यू अगर हम लोग बात करें तो लगभग 29.2% से बढ़कर 6969.4 करोड़ हुआ पिछले ईयर के कंपैरिजन में।
ठीक है, अगर हम लोग थोड़ा और डिटेल में समझने की कोशिश करें तो देखिएगा, जैसे मैंने कहा कि क्वार्टर प्रॉफिट जो है वो 28.7% से बढ़कर 1788.9 करोड़ हुआ और प्रॉफिट बिफोर ईबीआईटी यानी earning before interest tax depreciation and amortisation ये 61.2% यानी 716 करोड़ का था और मार्जिन इंप्रूव होके 807 बीपीएस से 40% से बढ़ा। तो आप कंपेयर कीजिएगा साल में कितना बड़ा एक रेंज इन्होंने कर लिया है। और कंसोलिडेटेड प्रॉफिट की अगर बात करें तो 44% से बढ़कर 1984.29 हुआ और रेवेन्यू का जैसे मैंने कहा 29% बढ़ के 6969.4 करोड़ का हो चुका है। तो रिजल्ट तो काफी बढ़िया, 30% का ग्रोथ बहुत बढ़िया क्वार्टर में हम लोग कहेंगे। और अगर मैं इसको मार्केट की तरफ लेकर के चलता हूं तो देखिएगा लगभग 4,80,000 करोड़ का स्टॉक ट्रेड हुए, जिसमें से 1,19,000 स्टॉक्स की डिलीवरी उठाई गई, जो 25% के आसपास की दिखाई देती है। स्टॉक की अगर बात करें, स्टॉक की वैल्यू की खार करके, तो देखिए 4125 का स्टॉक है। तो डेफिनेटली यहाँ पर जितना भी ट्रेड करने वाला एक क्राउड है वो लिमिटेड होता है, क्योंकि यहाँ पर कैपिटल, एक बहुत बड़े कैपिटल की जरूरत होती है अगर आप एक अच्छा ट्रेड करना चाहते हो। और अगर आप एक शेयर, दो शेयर, दस शेयर, पंद्रह शेयर भी ले लेते हो तो कम से कम 40 से पचास हजार की इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर वैसे भी क्राउड कम होता है और उसमें से भी 25% की डिलीवरी अगर आपको दिखाई देती है तो आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि एक अच्छी डिलीवरी हमने उठाई है। यहाँ पर देखिएगा, मैं अगर इसका एनालिसिस करता हूँ तो डेफिनेटली हर एक फार्मा स्टॉक आपको फिलहाल इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर ही मिलेगा। रिटर्न एफडी से अच्छे हैं, डिविडेंड इतना अच्छा नहीं देते बड़े स्टॉक, एंट्री पॉइंट काफी अच्छा है, कोई फ्लैग नहीं है। सेक्टर पी 43 है, स्टॉक 80 पे आ रहा है, यानी स्टॉक काफी महंगा है। अगर लोग रिटर्न्स की भी बात करें तो देखिएगा एक वीक का रिटर्न लगभग एक परसेंट, मंथ का सिक्स परसेंट, ईयर का सेवेंटी टू परसेंट और पांच साल में लगभग तीन सौ परसेंट का रिटर्न ये स्टॉक दे चुका है। फोरकास्ट की बात करें तो 17 में से 76 एनालिस्ट आपको कह रहे हैं कि आपको स्टॉक को खरीदना चाहिए। दोस्तों चार्ट की अगर बात करें तो करंट चार्ट लगभग ओवर ब्रॉड जोन में जाने के लिए तैयार है। लगभग 63 का वेटेज हो चुका है प्राइस का। एमएसीडी की तरफ देखेंगे तो अभी भी एमएसीडी स्टॉक को बेयरिश ही बता रहा है। अभी तक सिग्नल लाइन एमएसीडी लाइन के ऊपर ही ट्रेड हो रहा है, स्टॉक अभी भी बेयरिश ही दिखाई देता है। अगर हम लोग बात करें चार्ट की तो देखिएगा लगभग मार्च के बाद स्टॉक जो है वो गियर करना शुरू किया और अप ट्रेंड में दिखाई दे रहा है स्टॉक। अगर हम लोग मार्च की तरफ से देखें, देखिएगा हमने एक चीज दिखाई देती है यहाँ पर। आ, मैंने एक, एक सेकंड में इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ।
यहाँ पर आपको एक चीज दिखाई देगी, एक टनल बना हुआ। और दोस्तों अभी तक अगर आपने अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं कराया हुआ है या फिर सिंगल डीमैट अकाउंट के साथ अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो दोस्तों आपके पास दो डीमैट अकाउंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों, ये मैं बिल्कुल आपको एक वीडियो के जरिए बताऊंगा। लेकिन दोस्तों अगर आप कोई दूसरा ब्रोकर ढूंढ रहे हो तो ZERODHA आपके लिए बहुत ही बढ़िया ब्रोकर रहेगा। क्यों, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। देखिएगा यहाँ पर मैंने एक चीज नोटिस की है ZERODHA के अंदर कि इसका प्लेटफॉर्म बहुत ही अच्छा है, साथ ही साथ में इसका सपोर्ट मेरे साथ एटलीस्ट बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। दूसरी बात, ये इंडिया का सबसे बड़ा ब्रोकिंग फर्म है। चार मिलियन ZERODHA के क्लाइंट्स हो चुके हैं दोस्तों, और पंद्रह परसेंट जो भी रिटेल ऑर्डर वॉल्यूम जाता है वो ZERODHA के थ्रू जा रहा है। इकोनॉमिक टाइम्स में स्टार्टअप ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला हुआ है, साथ में NSE MCX best retail brokerage का अवार्ड इनको दिया हुआ है दोस्तों। और साथ ही साथ अगर प्राइसिंग की बात करूंगा, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्विटी डिलीवरी फ्री है बिल्कुल। इंट्राडे और एफएनओ ट्रेड के लिए आपको मिनिमम ट्वेंटी फ्लैट जो है या फिर जीरो पॉइंट जीरो थ्री जो भी कम रहेगा वो आपसे चार्ज किया जाएगा। और म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट बिल्कुल फ्री है, इसमें ना ही कमीशन लिया जाएगा और ना ही डीपी चार्जेस लिए जा रहे हैं दोस्तों। जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। अकाउंट ओपन करने के लिए आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर, क्लिक करना है, ऑनलाइन अकाउंट क्रिएट करना है। एक घंटे के अंदर आपका अकाउंट ओपन हो जाता है दोस्तों और आप ट्रेडिंग करना शुरू कर सकते हो। जैसे मैंने आपको पहले भी कहा, एक टनल बना हुआ है। टनल के अंदर जो है ना दोस्तों, एक इसको थोड़ा कलर कर दूं ताकि आपको ये दिखाई दे। देखिए एक टनल के अंदर ये फंसा हुआ है और ये एक हजार के पॉइंट का टनल है, तो स्टॉक इतने ही रेंज में ट्रेड हो रहा है। और यह ब्रेकआउट हुआ एक रेसिस्टेंस के बाद, यह ब्रेकआउट देखने को मिला है हमें लगभग ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को। और तब से देखेंगे तो स्टॉक जो है वो एक वापस एक रेंज बना चुका है, वो ना ही ज्यादा ऊपर जा रहा है ना ही ज्यादा नीचे आ रहा है। तो यहाँ पर एक हमें देखने को मिल सकता है जब मंडे को मार्केट खुलेगा तो अगर ये रिजल्ट का फंडा काम कर जाता है, ट्रिगर कर जाता है, तो ये स्टॉक हमें अच्छे लेवल पर उछाल दिखा सकता है। तो ऐसे लेवल पर करना क्या है, देखिएगा बहुत ही सिंपल चीज है दोस्तों। मैं आपको एक रेंज देता हूं जो आने वाले समय में आपके लिए बहुत बढ़िया काम कर सकता है, जहां पर करनी है खरीदारी। स्टॉक अगर आपको कल यानी मंडे को पॉजिटिव मोड में दिखाई देता है तो स्टॉक में खरीदारी करके चलना है। ये अगर आपको चार हजार पचास के आसपास कहीं पे मिल जाता है तो जरूर उठा लेना इस स्टॉक को for the target of four thousand five hundred. जी हाँ, बहुत बड़ा टारगेट दे रहा हूँ, साढ़े चार सौ पॉइंट का टारगेट दे रहा हूँ दोस्तों। आने वाले समय में ये स्टॉक उतना लेवल टच कर सकता है। स्टॉक में उतना पावर भी है, कैपेसिटी भी है, और धीरे धीरे स्टॉक के रिजल्ट और जैसी और चीजें सुधरती जाएंगी स्टॉक में मूवमेंट देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस भी लगाएंगे दोस्तों स्टॉक में, देखिएगा जैसे हमने कहा कि 4050 के आसपास अगर स्टॉक मिल जाता है तो खरीद लीजिएगा। तो उसके साथ में स्टॉप लॉस भी लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। 3800 का स्टॉप लॉस है तो ढाई सौ रुपये का रेंज नीचे है और पाँच सौ रुपये का रेंज ऊपर, यानी वन इस टू टू का रेशियो है। तो मुझे तो फिलहाल काफ़ी अच्छा लग रहा है ये स्टॉक। अगर आपको भी अच्छा लग रहा है तो ज़रूर स्टॉक में इन्वेस्ट करिएगा। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल का नाम है Infobear, Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.